बेशर्मो, अब नहीं आओगे सड़कों पे।
किसके ऊपर FIR करेंगे आप?
पिक्चर बनाने वाले पे सेंसर बोर्ड। यही हिंदुओं को मैं समझा रहा था, बार बार समझा रहा था। और CONGRESS के टाइम पे भी ऐसी पिक्चरें नहीं बनी। MODI जी की तरह हम थोड़ी ना बताएंगे कि हम चूस के हम खाते हैं, काट के खाते हैं। कभी भी राम को ऐसे अपमानित नहीं किया गया। ये भाजपा की सरकार है और फिर भी इतना अपमान है। कोई शर्म नहीं आ रही है इस देश के प्रधानमंत्री को कि जाके मणिपुर में हालात देख ले। MODI जी तो झूठ बोलते थे पहले, अब तो कुछ बोलते ही नहीं है। प्रधानमंत्री जी आप क्या कर रहे हो? मणिपुर जल रहा है और आप AMERICA में पकवान खाने गए। ये पिक्चर में क्या दिखाया जा रहा है राम और सीता और भगवान हनुमान को?
क्या?
जब FIR करेंगे तब बताएंगे।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। इस वक्त दिल्ली में हूं और मेरे साथ बालयोगी जी हैं। इनको कभी आप सुनेंगे कि ये छात्र बन जाते हैं, कभी संत बन जाते हैं। इन्हीं से जानेंगे कि क्या है इनका परिचय। क्या कहेंगे बालयोगी जी?
देखिए, ऐसा है कि 2017 में जब हम दिल्ली आए थे यूपीएससी की तैयारी करने, तो जब पढ़ाई करते हुए आदमी रहता है तो क्या कहलाता है बताइए?
जी। जी।
छात्र कहलाएगा।
जी।
उसके बाद हमने संन्यास ले लिया।
जी। कब से संन्यास लिया आपने?
संन्यास जिस दिन हम दिल्ली में 2017 से हमने संन्यास ले लिया है।
आप तो पढ़ाई करने आए थे।
तो पढ़ाई करने आते तो क्या हुआ? देखिए, कुछ समझ में आया। हर जीवन का, हर आदमी का अपना जी-, निजी जीवन फैसला होता है। अब MODI जी, MODI जी की तरह हम थोड़ी ना बताएंगे कि हम चूस के हम खाते हैं, काट के खाते हैं। वो मेरा <laughs> जीवन का परिचय है, मेरा जीवन है, मैं, मैं जो चाहूँ वो करूँ। मैंने किसी को तो कोई परेशान किया नहीं कि मेरे फैसले किसी को और को परेशानी हो रही है।
जी।
संन्यास ले लिया।
जी।
और अभी भी मैं यूपीएससी की पेपर दे ही रहा, मैं अभी मेरी 95 से डेटा पर देखे हैं तो अट्ठाईस उन्नीस उनतीस साल का हूँ मैं, 32 साल तक यूपीएससी देते हैं।
जी।
अभी मैं तै-, तैयारी कर रहा हूँ। तो एक ना तो एक रिश्ता मेरा छात्रों से भी है, समझ में आया?
जी।
हमारे पास झूठ नहीं है कोई MODI जी की तरह। और दूसरा, पूजा पाठ करते हैं ना जी।
कहाँ MODI जी झूठ बोलते हैं? आप MODI जी को ह- हमेशा बदनाम करते हैं।
MODI जी तो झूठ बोलते थे पहले, अब तो कुछ बोलते ही नहीं है। चाहे कोई घटना उठा लो, चाहे मणिपुर उठा लो, चाहे आपका ये आपका कर्नाटका उठा लो, चाहे किसी भी प-, म-, मुद्दे पे उठा लो।
अभी देखिए AMERICA जा रहे हैं योग महोत्सव मनाने।
अरे एक जुमला था इनका, वो जुमला क्या था कि मणिपुर के पिछली सरकारों ने मणिपुर को ऐसे ही बुरे हालों में छोड़ दिया था। आवाज प्रधानमंत्री जी आप क्या कर रहे हो? मणिपुर जल रहा है और आप AMERICA में पकवान खाने गए हो, मशरूम खाने गए हो। है ना दोहरा चरित्र?
देश के मुद्दों पे बात करने गए हैं।
चुनाव के एक मिनट, चुनाव के जीतने के पहले कुछ और, चुनाव के जीतने के ये दौरा मणिपुर का नहीं हो पा रहा है। डेढ़ महीने से मणिपुर चल रहा है, वहाँ के लोगों की कोई चिंता नहीं। सरकार जब नहीं बनती तभी बड़े बड़े वादे होते हैं आपके, तभी आपके बड़े बड़े वादे होते हैं, इससे पहले आपके बड़े बड़े वादे नहीं होते हैं। और जब आप वादे करते हो तो पूरे क्यों नहीं करते हो? समझने की बात है आप लोगों को।
कि ये कितने बेशर्म हो चुके हैं इनके भाजपा वाले और इनके मंत्री भी। आज राजधानी को समझ में आया कि राम भरोसे हम देश का भविष्य नहीं छोड़ सकते हैं। राम एक आस्था का विषय है। राम के नाम पे आपने पिक्चरें बनवाई और पिक्चर में क्या दिखाया जा रहा है राम और सीता और भगवान हनुमान को?
क्या दिखाया जा रहा है?
जब FIR करेंगे तब बताएंगे। आज शाम या कल तक में हम FIR करेंगे।
किसके ऊपर FIR करेंगे आप?
पिक्चर बनाने वाले पे, सेंसर बोर्ड पे, क्यों उन्होंने परमिशन क्यों दी? और ये मामला कोर्ट तक जाएगा, मैं खुद लेके जाऊंगा इसमें।
क्या गलत है उस पिक्चर में, आप बताइए।
मैं, मैंने क्या कहा, मैं बिना FIR लिखा एक शब्द नहीं बोलने वाला किसी भी मीडिया पे, क्योंकि आप लोग बहुत तेज़ी से मामला वायरल करते हैं, फिर हमारा रोक टोक हो जाएगी। पहले हमें FIR लिखाएं दीजिए, आपके साथ हम FIR की कॉपी लेके बाकायदा इंटरव्यू करेंगे, ये मेरा वादा रहा।
और जो प्रधानमंत्री जी योग महोत्सव मनाने गए AMERICA, उस पर क्या कहेंगे?
अरे यहाँ के लोग योग कर करके भाग रहे हैं, पहाड़ चढ़ चढ़ के योगी तो कर रहे हैं, योग ना किया तो पहाड़ कैसे चढ़ते, अब भागते कैसे मणिपुर से? अगर योग वोग ना करे होते, तंदुरुस्त ना होते, खाए पिए ना होते, भागते कैसे? छः छः सारा दिन लोग तड़प रहे हैं, रो रहे हैं, माँ बेटियों के लिए रो रही है, लोग लोग मर रहे हैं, और प्रधानमंत्री जी को शर्म नहीं आ रही है इस देश के प्रधानमंत्री को कि जाके मणिपुर में हालात देख ले। आप हमारे देवी देवताओं का अपमान कराओगे। यही हिंदुओं को मैं समझा रहा था, बार बार समझा रहा था, ये किसी के सगे नहीं है, ये सिर्फ अपने कुर्सी, कुर्सी के मत, मतलबी इंसान है। अब आज देख लीजिए, आरएसएस, भाजपा, संघ, बजरंग दल सब चुप है, ADIPURUSH बन गई सरकार, इनकी अपमान हो गया। बेशर्मो, अब नहीं आओगे सड़कों पे। सीपी में तो बहुत से अंधभक्त कहते हैं MODI मेरा बाप है। तेरा बाप होगा भाई, देश का बाप नहीं है, मेरा तो बाप नहीं है।
बहुत लोग मानते हैं प्रधानमंत्री के तौर पे, जिस तरह से देख रेख करते हैं प्रधानमंत्री, इसीलिए कहते हैं।
तो मैं जितने प्रधानमंत्री थे, थे अब तक किसी ने कहा कि मैं पिता हूं इस देश का?
तो प्रधानमंत्री ने खुद थोड़ी कहा है।
इस देश, इस देश के राष्ट्रीय पिता महात्मा गांधी हैं, उसके अलावा और कोई नहीं है। और ये ख्याति सिर्फ उन्हीं को प्राप्त होगी, किसी और को नहीं। अंधभक्त का इतना चिकट चिल्ला ले। इस देश में बाबा साहब अंबेडकर का संविधान चलेगा, इस देश में नफरत नहीं चलने देंगे। और आज मणिपुर में कौन सा मुसलमान है भाई? उत्तराखंड में चलो मुसलमान था, तीन परसेंट थे, बड़ा वो था। अब उत्तराखंड में भी, और मुझे दुख इस बात का है, कोई विपक्षी नेता उत्तराखंड के संदर्भ में एक शब्द नहीं बोल रहा।
योगी जी लगातार आप राजनीति कर रहे हैं, आप संत हैं तो आपको तो आराम से रहना चाहिए, बैठना चाहिए, भक्ति भजन करना चाहिए, तो आप आ गए हैं राजनीति करने।
सा-, योगी आदित्यनाथ के लिए क्या विचार है? साक्षी महाराज, स्वाति प्रज्ञा और गिनाओ
वो सब तो बीजेपी के सांसद हैं, नेता मंत्री हैं जी।
नेता मंत्री हैं तो वो बन सकते हैं, हम नहीं बन सकते हैं। आप भी क्या दोहरा चित्र लेके चलती हैं क्या? उनके लिए अलग है, मेरे लिए अलग है, उनका कुत्ता टॉमी, मेरा कुत्ता कुत्ता, ऐसा कुछ आपके लिए समझाया गया क्या? बीजेपी ने फ़ोन किया आपको? वो कर सकते हैं, अब हम सी, सिंपल सी राजनीति नहीं कर सकते, सिंपल सी बात नहीं कर सकते। क्या मजाक है?
आप सोचो,
आप युवाओं को क्या संदेश देंगे?
युवाओं को संदेश देने का युवा, युवा समझ रहा है इस बार।
क्या समझ रहा
युवा को समझना है कि उसको हिंदुत्व के मुद्दे पे, राम के मुद्दे पे, नफरतवादी ताकतों में, जातिवाद पे लड़ाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं उसको अपने दैनिक मुद्दों पे, रोजगार, महंगाई, भ्रष्टाचार, इस पे जिस पे उसको वो जब वो देखिए, जब मैं स्वयं मेरा घर हाल, मैं घर में बच्चों को पढ़ा लूँगा, खिला लूँगा, रह लूँगा, तभी तो मैं आगे किसी के लिए कुछ और करूँगा ना। जब मैं उसी मूल्य रहूँगा ना, मैं कुछ आगे कर पाऊँगा। उसके बाद जब हमारे पास कुछ बचेगा नहीं तो हम क्या ही, सरकार तो हर पैसा हमसे लूट रही है।
कैसे लूट रही है?
दूध दही क्या रेट है, पेट्रो-, डीजल पेट्रोल का क्या रेट है, सिलेंडर का रेट क्या है, ये फ्री का आ रहा है पैसा हमारा। हम 400 में खुश थे भाई, हमें तुम हज़ार रुपये में लाके पटक दिए हो और कह रहे हो कि म-, इन्होंने, आज बताओ CONGRESS के टाइम पे भी ऐसी पिक्चरें नहीं बनी, कभी भी राम को ऐसे अपमानित नहीं किया गया। ये भाजपा की सरकार है और फिर भी इतना अपमान है।
तमाम हिंदू नेता तो हैं, प्रधानमंत्री जी खुद हिंदू हैं।
देखिए एक चीज़ बता दे, सबके दिमाग में गोबर भर चुका है और सब पैसा और कुर्सी में पागल हो चुके हैं। ये वही लोग हैं, ये वही लोग हैं जहां जो कर्नाटक में जाकर गणेश भगवान को साइड कर देते हैं। ये वही लोग हैं जब मध्य प्रदेश में एक फंक्शन रखा जाता है फैशन शो का, और वहाँ हनुमान जी की प्रतिमा लगाई जाती है और कैसे कैसे महिलाओं को वहाँ से, अ, गुजारा जाता है। क्या हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी थे भाई? सोचो कितना कष्ट हुआ होगा उनको, लेकिन कुछ है ही नहीं। तो यही चीज समझना पड़ेगा हम लोगों को। आप लोग इस चीज को नहीं समझ पाते हैं।
तो देख सकते हैं हमारे साथ बालयोगी थे, लगातार आम जनमानस के मुद्दों पे आवाज़ उठाते हैं, चाहे छात्र हों। आपने मुखर्जी नगर की भी वीडियो देखी होगी कि छात्र के मुद्दों पे भी मुखर होके बोले थे और अब जब आम जनता की मुद्दे हैं उस पे भी खुल के बोलते हैं। इस खबर पे आपकी क्या राय है?